हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी लोग? आप सब अच्छे होंगे और सब लोगों की प्रिपरेशन बड़े अच्छे तरीके से चल रही होगी। हर बच्चा RRB JE में मैथ्स को लेकर डरा हुआ है। सर RRB JE में मैथ्स के लिए कौन सी बुक को रेफर करें, हम सीजीएल के वीडियो फॉलो करें या ना करें? क्योंकि सर जीके अच्छा है, जीएस अच्छा है, रीजनिंग अच्छा है, लेकिन कहीं मैथ्स के कारण मैं सीबीटी वन को अगर क्वालिफाई ना कर पाया तो, तो मैक्सिमम बच्चे एट नाइन टेंथ की मैथ्स को पढ़ रहे हैं कि सर उसके दम पे हमारे पास मैथ्स निकल जाएगा, ऐसा भी काम कर रहे हैं। दूसरी चीज हमारे पास एक काम कर रहे हैं कि बच्चे सीजीएल के वीडियो फॉलो कर रहे हैं जिससे कि हमारा मैथ्स अच्छा हो जाए। देखो यार, सीजीएल पूरा नॉन टेक एग्जाम है, अगर आप उसके लिए सीजीएल के वीडियो फॉलो करोगे तो आपका एग्जाम निकलेगा तो नहीं, लेकिन आप बहुत दूर चले जाओगे, क्योंकि आप सीजीएल की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो ना, उसके क्वेश्चंस का लेवल अप रहेगा मेरे भाई, उनका पूरा नॉन टेक होता है। आपके पास टेक दिया है ना, टेक को अच्छा बनाएगा वो। तो सीबीटी वन के अंदर आपके पास मैथ्स है, तो RRB JE के अंदर इजी टू मॉडरेट मोड का आता है। इसके लिए आपको सीजीएल का कोई भी वीडियो आपको फॉलो नहीं करना। अब जैसे कि आप एट नाइन टेंथ की अगर मैथ्स की बुक आप फॉलो करते हो एनसीईआरटी की, तो उसमें क्या होता है कि आप उनको पढ़ तो लोगे, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि सर कौन सी चीज याद रखनी है, कौन सी चीज नहीं करनी है, उसके क्या सारे क्वेश्चंस करने बैठे, तो वो भी आपके लिए बेनिफिशियल नहीं होगा। एट नाइन टेन इतनी सारी बुक्स आपके पास हो जाएगी, लेकिन एक बुक मैं आपको सजेस्ट कर दूं, अगर आपने डेफिनेटली उसको फॉलो कर दिया तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। अगर आप किसी टीचर का कंटेंट फॉलो कर रहे हो या मेरे को ही फॉलो कर रहे हो या किसी और को, किसी को ही फॉलो कर रहे हो, लेकिन आपको सिर्फ इसी बुक्स के क्वेश्चंस करना है, लिमिटेड क्वेश्चंस करना है, ज्यादा नहीं करना। उसके बाद आपको टेस्ट लगाना है। तो आज MasterPlus Education के एप्लीकेशंस पे एक बुक है जिसमें लिमिटेड क्वेश्चंस है, विद थ्योरी है, ओके, वो मैं वहां पे अपलोड करने वाला हूं, जो कि फ्री कंटेंट में होगा, जिसके अंदर आपके पास टॉपिक वाइज पीडीएफ्स आपकी बना बना के आपकी उस फोल्डर के अंदर आपकी अपलोड होती जाएगी। तो आप वहां से क्या कर सकते हो, उसके अंदर जितने क्वेश्चन है प्रत्येक टॉपिक के, चलो ठीक है एल्जेब्रा के हमारे पास अस्सी नब्बे क्वेश्चन है या प्रॉफिट एंड लॉस के साठ सत्तर क्वेश्चन है, लेकिन उसमें सारे जितने भी टाइप बनते हैं उस टाइप के क्वेश्चन हैं, और जो आरआरबी में पूछता है वही पैटर्न है उसका, एक भी अलग पैटर्न नहीं है, और जो उसका लेवल है इजी टू मॉडरेट वही आपके पास वहां पे देखने को आपको मिलेगा। ठीक है, अगर आपको चाहिए कि हाँ सर हमको ये प्रोवाइड करा दीजिए MasterPlus Education के एप्लीकेशंस में फ्री कंटेंट के अंदर, तो सारे बच्चे कमेंट कर दीजिएगा और इस वीडियो को हर बच्चे तक आप लोग शेयर कर दीजिएगा। मैं ये चीज आपके लिए प्रोवाइड कर रहा हूं, ये कोई भी नहीं करता मेरे पास, सिर्फ इस बुक्स के क्वेश्चंस करना है, क्योंकि आपको क्या करना है, आप किसी टॉपिक में नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लोगे, लेकिन अगर रिवीजन नहीं कर पाए तो रिवीजन बहुत ज्यादा ज्यादा जरूरी है। अगर आपको दस से पंद्रह बार उस क्वेश्चंस को करना पड़ेगा, उसके बाद कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको सारे टाइप समझ में आ गए, उसके अंदर थ्योरी भी होगा आपके पास, ओके, और क्वेश्चंस भी होगा और विद सॉल्यूशन होगा।
और उसके बाद आपको क्या करना है कि जितने भी टेस्ट हैं आप टेस्ट लगाइएगा, वो प्रॉपर एनालिसिस आप लोग करते रहेगा। टेस्ट सीरीज तो आपकी MasterPlus Education के एप्लीकेशंस पे अवेलेबल है, तो ऐसे आप फॉलो कर लीजिएगा। तो जिस बच्चे को चाहिए आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि फिर उसके बाद ही मैं फ्री कंटेंट के अंदर उसको ऐड कर दूंगा, ठीक है। चलेगा, thank you, take care, love you all.